ओम शांति। आज दिनांक 18 अगस्त 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम हो रूहानी सर्जन और प्रोफेसर, तुम्हें हॉस्पिटल कम यूनिवर्सिटी खोल अनेकों का कल्याण करना है। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम हो रूहानी सर्जन और प्रोफेसर, तुम्हें हॉस्पिटल कम यूनिवर्सिटी खोल अनेकों का कल्याण करना है। अर्थात हम आत्माएँ तिरसठ जन्मों से रावण के वशीभूत हो गई थी। बाबा आए रूहानी सर्जन बनकर हम आत्माओं की सारी बीमारियाँ दूर करने के लिए। तो बाबा रूहानी सर्जन हम बच्चों को रूहानी सर्जन कम प्रोफेसर बनाते, हमें विश्व कल्याण के निमित्त बनाते। बाबा कहते, अब तुम बच्चों को रूहानी यूनिवर्सिटी कम हॉस्पिटल खोलनी है, क्योंकि बाबा कहते हैं बच्चों अब साथ में घर जाना है। पवित्र बनाया और नॉलेज दी तो बच्चे भी समझते हैं पवित्र तो जरूर बनना ही है, बाप को याद करना है और सारे सृष्टि चक्र को याद करना है। इस ज्ञान से बाबा हमें एवर वेल्दी बनाते हैं। कोई कहते हैं हमारे लिए कोई सेवा बोलो, सेवा यही है तीन पेर पृथ्वी के देकर उसमें रूहानी कॉलेज और हॉस्पिटल खोलो तो उन पर कोई बोझा नहीं पड़ेगा। इसमें मांगने की तो कोई बात ही नहीं है। राय बाबा अच्छी देते हैं, अगर तुम्हारे पास पैसे हैं तो रूहानी हॉस्पिटल खोलो। ऐसे भी बहुत हैं जिनके पास पैसे नहीं हैं, वह भी हॉस्पिटल कम यूनिवर्सिटी खोल सकते हैं। आगे बाबा कहते हैं तुम देखेंगे बहुत हॉस्पिटल खुल जाएँगे, तुम्हारा नाम रूहानी सर्जन लिखा होगा। रूहानी सर्जन और प्रोफेसर। रूहानी कॉलेज व हॉस्पिटल खोलने में कुछ खर्चा नहीं है, तो बाबा कहते मेल फीमेल, मेल फीमेल कोई भी हॉस्पिटल खोल सकता है, कोई भी प्रोफेसर डॉक्टर बन सकता है। अर्थात हम आत्माओं को बाबा आकर पवित्र बनाते हैं। हम पवित्र बनकर विश्व का कल्याण करने के निमित्त बनते हैं। अनेक आत्माओं को पवित्रता का पाठ पढ़ाकर, पवित्रता के सागर पिता परमात्मा से मिलाकर सभी को बाबा के वर्षे का अधिकारी बनाते हैं, अर्थात सर्व आत्माओं का कल्याण करते हैं। इसीलिए बाबा कहते, तुम बच्चों का गायन और पूजन मुझ पिता शिव के साथ शालीग्राम के रूप में होता है। प्रश्न किया बाबा ने, बाप भी धर्म स्थापन करते और अन्य धर्म स्थापक भी धर्म स्थापना करते, दोनों में अंतर क्या है? बाप भी धर्म स्थापन करते और अन्य धर्म स्थापक भी धर्म स्थापन करते, दोनों में अंतर क्या है? उत्तर में बाबा कहते, बाप सिर्फ धर्म स्थापना करके वापस चले जाते, लेकिन अन्य धर्म स्थापक अपनी प्रारब्ध बनाकर जाते हैं। बाप अपनी प्रारब्ध नहीं बनाते। अगर बाप भी अपनी प्रारब्ध बनाए तो उन्हें भी कोई पुरुषार्थ कराने वाला चाहिए। बाप कहते हैं, मुझे बादशाही नहीं करनी है, मैं तो बच्चों की फर्स्ट क्लास प्रारब्ध बनाने के लिए आता हूं। अर्थात बाबा इस धरा पर नई सृष्टि की स्थापना करते। आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापन कर बाबा नर से नारायण बनाते, विश्व का मालिक बनाते और खुद चले जाते वानप्रस्थ में, अर्थात शांति धाम में। तो बाबा कहते, मुझे बादशाही नहीं करनी जो मुझे कोई प्रारब्ध बनानी पड़े, और मुझे प्रारब्ध बनाने वाला कोई है नहीं, क्योंकि बापों का बाप, गुरुओं का सदगुरु मैं ही एक निराकार परमात्मा हूं। तो मैं बीज रूप हूं, मैं सृष्टि के दुखों को मिटाने, सुख की दुनिया में ले जाने के लिए आता हूं और सभी आत्माएं मुझे बाप कहती हैं। दूसरे जो स्थापन करने वाले होते हैं, सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक करते हैं, क्राइस्ट धर्म की, क्रिश्चियन धर्म की स्थापना क्राइस्ट करते हैं, तो वे अपनी प्रारब्ध बनाकर फिर पुनः अपने घर शांति धाम जाते हैं। गीत सुनाया बाबा ने, रात के राही रुक मत जाना, सुबह की मंजिल दूर नहीं। बाबा गीत से हम बच्चों को समझाते कि गीत बच्चों ने बनाया है, गीत का अर्थ तो और कोई जान ना सके। बच्चे जानते हैं अब घोर अंधियारा पूरा होता है, धीरे धीरे अंधियारा होता गया है। इस समय कहेंगे घोर अंधियारा, अभी तुम राही बने हो सोजरे में जाने के लिए अथवा शांति धाम पीहर घर जाने के लिए। तो बाबा कहते वह है पावन पीहर घर और यह है पतित पीहर घर। प्रजापिता ब्रह्मा में बाबा आकर बैठे हैं। शिव निराकार परमात्मा कहते हैं, तुमको पवित्र बनाकर मैं अपने साथ घर ले जाऊंगा।
पिता भी वह है और गुरु सदगुरु गाइड भी वह है। तो बाबा कहते, अब तुम बच्चों को पवित्र जरूर बनना है, बेहद के बाप से बेहद का वर्षा प्राप्त करने के लिए। बाबा कहते, घोर कलयुग के बाद सतयुग आता है और आने वाला है। भगवान बाप ही नई दुनिया स्थापन करने वाले हैं। ऐसा बाप मिल जाए तो हम क्यों ना वर्षा लेवें। मन वचन कर्म से इस भारत को सुख देना है। मन वचन कर्म सो भी रूहानी। मनसा अर्थात याद और वचन तो सुनाते ही दो हैं। बाबा कहते मन बना भाव और मध्याजी भाव। बाप और वर्षे को याद करो, दो वचन हुए ना। वर्षा कैसे लिया, कैसे गवाया, यह चक्र का राज। बुढ़ियों को भी शोक होना चाहिए सेवा का। बाबा कहते बोलना चाहिए, हमको सिखलाओ, बूढ़े बूढ़े भी समझा सकते हैं, जो और कोई विद्वान पंडित आदि नहीं समझा सकते, क्योंकि यह ज्ञान पिता परमात्मा कहते कोई शास्त्रों में नहीं है, स्वयं भगवान आकर सुनाते हैं। बाबा कहते हैं अब देही अभिमानी बनो, खुद को आत्मा निराकार अनुभव करो और देह तथा देह के सर्व संबंधों से उपराम होकर एक पिता परमात्मा से सर्व संबंधों की अनुभूति करो, सर्व प्राप्तियां करो, क्योंकि एक बाप ही है जो हमें दुख की दुनिया से मुक्त कर सुख की दुनिया में ले जाने के लिए आता है। तो बाबा कहते नष्टो मोहा बन, एक बाप से ही अपना बुद्धि योग रखना है। देही अभिमानी बन, यही शिक्षा धारण करनी और करानी है। आगे बाबा कहते तुम जानते हो बाप एक ही बार अवतरित होते हैं, पतितों को पावन बनाते हैं। कृष्ण जयंती पर भी सिद्ध करना है कि कृष्ण ने जो ज्ञान, कृष्ण ने तो कोई ज्ञान दिया नहीं, ज्ञान देने वाला एक पिता परमात्मा निराकार शिव है, जिसने उनको बनाया। पहले तो उनकी जयंती चाहिए। शिव जयंती पर मनुष्य व्रत आदि रखते हैं, लोटी चढ़ाते हैं, सारी रात जागते हैं। यहाँ तो है ही रात, इसमें जितना जीना है उतना पवित्रता का व्रत रखना है। व्रत धारण करने से ही पवित्र राजधानी के बाबा कहते मालिक बनोगे। कृष्ण जयंती पर समझाना चाहिए कि कृष्ण गोरा था, अभी सांवरा बन गया है, इसलिए श्याम सुंदर कहते हैं। कितना सहज ज्ञान है। श्याम सुंदर का अर्थ समझाना है, चक्र कैसे फिरता है। तुम बच्चों को बाबा कहते खड़ा होना चाहिए। शिव शक्तियों ने भारत को स्वर्ग बनाया है, यह किसको भी पता नहीं। बाप भी गुप्त है, ज्ञान भी गुप्त है और शिव शक्तियां भी गुप्त है। तो बाबा कहते चित्र अच्छे अच्छे बने हुए हैं, चित्रों से तुम बच्चों को सेवा करनी सहज होती है। इसीलिए बाबा कहते, बाप बैठ समझाते हैं, मैं तुमको सभी वेद शास्त्रों का सार सुनाता हूं। यह सब है भक्ति मार्ग। अब भक्ति मार्ग पूरा होता है, वह है उतरती कला। अब तुम्हारी होती है चढ़ती कला। कहते हैं ना, चढ़ती कला तेरे भाने सब सर्व का भला। सब मुक्ति जीवन मुक्ति को पा लेते हैं। फिर पीछे सोलह कला से उतरते उतरते कलाहीन हो जाते हैं। तो बाबा कहते अब यह संगम मोस्ट वैल्यूएबल समय है, अब प्रारब्ध बनाने में लग जाना चाहिए। फिर तुम बच्चों को सोलह कला संपूर्ण सर्वगुण संपन्न संपूर्ण निर्विकारी बनकर अपने पिता के साथ अपने घर जाना है और फिर सुखधाम में विश्व की राजाई करने के लिए आना है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते बेफिक्र बादशाह की स्थिति में रहे, वायुमंडल पर अपना प्रभाव डालने वाले मास्टर रचयिता भव। बेफिक्र बादशाह की स्थिति में रहे, वायुमंडल पर अपना प्रभाव डालने वाले मास्टर रचयिता भव। आज बाबा रचयिता इस सृष्टि की रचना करने वाला, गति सदगति दाता पिता परमात्मा हम बच्चों को मास्टर रचयिता भव का वरदान देते और मास्टर रचयिता बनने की सहज युक्ति बताते कि बेफिक्र बादशाह की स्थिति में रहे, वायुमंडल पर अपना प्रभाव डालो। तो बेफिक्र बादशाह हम कब बनेंगे? जब हमें यह स्मृति रहेगी कि हमें सर्व प्राप्ति कराने वाला स्वयं भाग्य विधाता भगवान हमारा भाग्य लिख रहा है, हमें अपना बच्चा बनाया है, तो जो भाग्य विधाता है उसके बच्चों का वह कैसा भाग्य लिखेंगे। तो इस स्मृति में रहकर निश्चिंत होकर उस पिता परमात्मा पर निश्चय बुद्धि बनकर, स्वयं पर निश्चय बुद्धि बनकर, ड्रामा पर निश्चय बुद्धि बनकर, अचल अडोल रहकर, ऐसा पावरफुल वायुमंडल बनाकर सारी सृष्टि की रचना करना है। अभी पुरानी सृष्टि थी, अब नई सृष्टि की रचना बाबा कर रहे हैं, कलम लगा रहे हैं, तो बाबा के साथी सहयोगी बनकर मददगार बनना है। तो बाबा कहते जैसे बाप को इतना बड़ा परिवार है, फिर भी बेफिक्र बादशाह है। सब कुछ जानते हुए, देखते हुए बेफिक्र है। ऐसे फॉलो फादर करो। बाबा कहते निराकारी स्थिति में स्थित हो जब पिता परमात्मा को फॉलो करो, और जब साकार में आते हो, कर्म करने के लिए कर्मेंद्रियों का आधार लेते हो तो ब्रह्मा बाप को फॉलो करो। तो हर कर्म करने से पहले, हर संकल्प करने से पहले, हर बोल बोलने से पहले अपने को वेरीफाई कराओ ब्रह्मा बाप से। तो वायुमंडल पर अपना प्रभाव डालो। वायुमंडल का प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़े, क्योंकि वायुमंडल रचना है और आप मास्टर रचयिता हो। रचना, रचता का रचना के ऊपर प्रभाव हो। कोई भी बात आए तो याद करो मैं विजयी आत्मा हूं। इससे सदा बेफिक्र रहेंगे, घबराएंगे नहीं। स्लोगन में बाबा कहते प्रसन्नता की छाया द्वारा शीतलता का अनुभव करो तो निर्मल और निर्माण रहेंगे। प्रसन्नता की छाया द्वारा शीतलता का अनुभव करो तो निर्मल और निर्माण रहेंगे। अर्थात पाना था सो पा लिया, अब रहा क्या पाने को। एक बाबा मिला, सब कुछ मिला। इस खुशी में इन प्राप्तियों को स्मृति में रख प्रसन्न रहेंगे तो बाबा कहते स्वतः और सहज शीतलता का अनुभव करते रहेंगे और उसी आधार पर तुम बच्चे निर्मल, पवित्र, साफ, स्वच्छ, निर्माणचित बन जाओगे। अच्छा, ओम शांति।